दोस्तों, आज हम डिस्कशन करने वाले हैं moon and Earth system के बारे में। तो इस टॉपिक पे हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं, पहले मैं बता दे रहा हूँ। ओरिजिन ओरिजिन हम पढ़ेंगे दोस्तों, किसका दोस्तों? Moon का। उसके बाद जो हाइपोथेसिस इसी ओरिजिन में जो जो हाइपोथेसिस है दोस्तों, उसको मैं डिटेल्स डिस्कशन करूँगा। उसके बाद कॉम्पोजिशन Moon जो कि उसके ऊपर जो कॉम्पोजिशन है, उसको हम लूनार पेट्रोलॉजी स्टडी बोलते हैं दोस्तों। कॉम्पोजिशन इसके बारे में हम थोड़ा डिस्कशन करेंगे। और लास्ट में हम डिस्कशन करेंगे दोस्तों सिग्निफिकेंस के बारे में। सिग्निफिकेंस के बारे में। सिग्निफिकेंस के बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो इसमें क्या क्या दोस्तों ओरिजिन में क्या क्या हाइपोथेसिस है। पहले क्या हुआ था, इसको हम बोलते हैं Theia hypothesis. Theia hypothesis. Theia hypothesis में दोस्तों क्या हुआ था, एक दोस्तों थेया प्लानेट था, एक दोस्तों प्रोटो अर्थ था। ये दोस्तों अभी अभी का जो अर्थ देख रहे हैं ये ऐसा नहीं था, दो मतलब ऐसे प्लानेट था जैसे कि हमारा एक अर्थ, उससे पहले क्या था दोस्तों प्रोटो अर्थ, प्रोटो अर्थ, और दूसरा एक प्लानेट था थेया, थेया प्लानेट। दोस्तों अर्थ का जो मतलब कि इंक्लिनेशन था दोस्तों पहले जीरो डिग्री था, अभी जैसा कि अभी देख रहे हैं अर्थ का इंक्लिनेशन कितना है, twenty three degree point twenty three point five degree. Okay, लेकिन उस टाइम क्या था, अर्थ का इंक्लिनेशन जीरो डिग्री था। ओके, अर्थ आराम से मूवमेंट कर रहा था। तो यहाँ पे क्या होता है, एक थेया प्लानेट है, इसके साथ दोस्तों कोलाइड होता है। किसके साथ? अर्थ के साथ, हमारे प्रोटो अर्थ के साथ। इस फिगर में आप देख सकते हैं थेया प्लानेट यहाँ से कोलाइड होता है दोस्तों। इसी कोलिजन के कारण दोस्तों बहुत सारे यहाँ पे डेब्रिस पार्टिकल निकल जाते हैं। ओके, बहुत सारे डेब्रिस निकलते हैं, वो अर्थ के साइड पे ही ऐसे रोटेट करते हैं दोस्तों। ओके, उसके बाद एक डिस्क शेप जो डेब्रिस प्रोड्यूस किया हुआ है दोस्तों, उसके बाद ये डेब्रिस का कॉल मतलब कि मिलन हो जाता है। ओके, ये डेब्रिस दोस्तों एक मतलब सब एक साथ मिल जाते हैं और दोस्तों वो Moon फॉर्मेशन होता है दोस्तों। ये ये देख देख रहे हैं कैसे Moon फॉर्मेशन हुआ है। तो थेया हाइपोथेसिस दोस्तों, एक हमारा थेया प्लानेट ये आप देख सकते हैं, this is known as Theia planet, जो कि अर्थ के साथ 4.5 बिलियन ईयर के बाद ही इसका जैसे ही अर्थ फॉर्मेशन होता है दोस्तों, उसके बाद ही इसका कोलिजन होता है। इसी कोलिजन के कारण बहुत सारे डेब्रिस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ओके, ये देखिए, ये थेया प्लानेट जो कि ये देखिए अर्थ का पूरा ये दोस्त देखिए दोस्तों टिल्टेशन नहीं हुआ है अभी, अर्थ जीरो डिग्री टिल्टेशन पे है। ओके, then क्या हुआ कोलिजन के बाद दोस्तों, ये दोस्तों अभी कैसा होगा, ये ऐसा था दोस्तों, लेकिन कोलिजन के बाद दोस्तों ये 23 डिग्री मतलब कि ये हो गया, टिल, टिल्टेशन हो गया। इसी कोलिजन से दोस्तों क्या हुआ, यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे डेब्रिस पार्टिकल निकल, निकल चुके थे और इन्हीं डेब्रिस पार्टिकल जब एक साथ मतलब कि कंपोज हो गए दोस्तों, ये हमारा Moon बना ब, बन गया। ओके, और ये Moon हमारा अर्थ के साइड पे ही घूम रहा है और इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, Theia hypothesis, Theia Hypothesis. Okay, Theia hypothesis दोस्तों, अ, मतलब कि ये सबसे बेहतरीन हाइपोथेसिस है जो कि, कि मतलब कि आपको मतलब कि एक थेया प्लैनेट और प्रोटो अर्थ के कोलिजन के कारण दोस्तों मून फॉर्मेशन हुआ है। ये सबसे बेस्ट हाइपोथेसिस है अभी तक। ओके, मून का फॉर्मेशन हुआ है, मून का फॉर्मेशन हुआ है। और ये क्या हमको एक्सप्लेन करता है दोस्तों, earth, why earth is 23 degree tilted, okay, because of collision, because of collision of Theia hypothesis, because of collision of Theia hypothesis, Theia planet and our proto earth planet का कोलिजन के वजह से अर्थ का जो टिल्टेशन हो गया 23 डिग्री, और कोलिजन के बाद बहुत सारे अर्थ के साइड पे बहुत सारे डेब्रिस निकल चुके थे। इन्हीं डेब्रिस का दोस्तों मतलब कि एक साथ मिलन को हम क्या बोलते हैं, अभी मून बोल रहे हैं। ओके, तो इसी के कारण दोस्तों मून का जो पेट्रोलॉजी है, मून, मून पेट्रोलॉजी जो कि रॉक टाइप है, moon rock and earth rock, earth rock बहुत ही सिमिलरिटी आते हैं दोस्तों। मून पे हमें क्या मिल रहा है दोस्तों, बासाल्ट। ओके, अर्थ के भी ऊपर पार्ट में जहाँ पे मतलब कि बहुत सारे बासाल्ट मिलते हैं दोस्तों, और ये बासाल्ट अर्थ के बासाल्ट के साथ बहुत ही सिमिलरिटी दिखाता है दोस्तों। बासाल्ट मून का जो बास रॉक है दोस्तों, मेनली बासाल्टिक रॉक यहाँ पे मिलता है दोस्तों, small grain size, okay, fine grain दोस्तों। अर्थ का बासाल्ट का भी ऑब्वियसली बासाल्ट मतलब कि ऑब्वियसली ये स्मॉल ग्रेन साइज ही होगा, तो इनका भी दोस्तों फाइन टोटली ग्रेन साइज होता है। ओके, तो इसीलिए दोस्तों आपको मैं बता दिया कि ये जो कोलिजन था दोस्तों, ये जो थेया प्लैनेट का कोलिजन था, कितना एंगल में 45 डिग्री में इसका कोलिजन होता है। ये हमारा अर्थ था, ये हमारा वो थेया प्लैनेट था, ये दोस्तों 45 एंगल पे आपका कोलिजन हो रहा है। इन्हीं कोलिजन के वजह से दोस्तों मतलब कि बहुत सारे, अ, डेब्रिस निकल रहे हैं, और डेब्रिस दोस्तों बहुत सारे डेब्रिस है एक साथ ये मिलके दोस्तों मून बना रहे हैं। और इसका दोस्तों मून का कैसा है, रैपिड कूलिंग हुआ था दोस्तों। मून एक छोटा सा है, ड्यू टू स्मॉल साइज के कारण, due to small size moon cool down fast, cool down fast. Okay, so इसीलिए दोस्तों आपको जैसे कि अर्थ में तीनों डिवीजन मिलता है दोस्तों, तीनों डिवीजन क्या क्या, एक होता है कोर, मेंटल, क्रस्ट। दोस्तों मून पे ऐसा कुछ भी इतना अच्छे से मिलता नहीं है दोस्तों, क्रस्ट, मेंटल, कोर इतना अच्छे से दोस्तों मिलता नहीं है, क्योंकि ये सब कुछ डेब्रिस एक साथ मिलके ये बनाया है। ओके, थ्योरी में ऐसा बोला गया है। और इसका जो कंपोजिशन है, पेट्रोलॉजिकल कंपोजिशन क्या है दोस्तों, आपको यहाँ पे बासाल्ट मिल जाएंगे, बासाल्ट आपको कुछ अनॉर्थोसाइट मिल जाएंगे, अनॉर्थोसाइट भी एक बासाल्ट जैसा ही है। ओके, अनॉर्थोसाइट यहाँ पे प्लाजियोक्लेस कंटेंट लैब्राडोराइट थोड़ा ज़्यादा रहता है। ओके, अनोर्थोसाइट थोड़ा यहाँ पे आपको ज़्यादा मिल जाएंगे। और these are glassy composition, glassy in nature, glassy rock. Glassy rock का है क्योंकि रैपिड कूलिंग के वजह से ये फॉर्मेशन हुआ है। ड्यू टू रैपिड कूलिंग, ये ग्लासी क्यों? Due to rapid cooling, okay, rapid cooling के कारण दोस्तों ये थोड़ा, अ, मतलब कि ग्लासी है। और भी बहुत सारा हाइपोथेसिस है दोस्तों, इसको तो हमने बोल दिया क्या, थेया हाइपोथेसिस। और भी हाइपोथेसिस है दोस्तों, क्या, एक तो था थेया हाइपोथेसिस, दूसरा हाइपोथेसिस दोस्तों gravity capture, gravity capture, gravity capture क्या है दोस्तों? एक दोस्तों ये हमारा अर्थ है, ये हमारा अर्थ है, एक बाहर से दूसरा प्लानट आ रहा है और अर्थ के ग्रेविटी के अंदर ये समा गया है। ओके, ये हमारा क्या है दोस्तों, ये हमारा क्या है कि अर्थ है। ओके, इस टाइप ऐसा एक प्लानट बाहर से आ रहा है, बाहर से आ रहा है और क्या हुआ कि अर्थ की जो ग्रेविटी है दोस्तों उसको कैप्चर कर गया है। तो इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, अर्थ के ग्रेविटी के कारण ये दोस्तों Moon फॉर्मेशन हुआ है। ओके, लेकिन ग्रेविटी के कारण अगर Moon फॉर्मेशन होता तो ऑब्वियसली इसका रॉक टाइप और इसका रॉक टाइप इतना सिमिलरिटी नहीं होता। तो Moon का फॉर्मेशन का मेन कारण है दोस्तों अर्थ से ही हमारा Moon निकला हुआ है। ओके, और एक हाइपोथेसिस है दोस्तों rotation of earth, rotation, rotation of earth, मतलब अर्थ जैसे अभी सोलर सिस्टम रोटेट कर करके दोस्तों अर्थ, मार्स, वेनस सब कुछ फॉर्मेशन हुआ है। ओके, ऐसा ही एक हाइपोथेसिस है, जैसे ही अर्थ यहाँ पे रोटेट कर रहा है दोस्तों, अर्थ यहाँ पे रोटेट कर रहा है, बहुत स्पीड से रोटेट कर रहा है, तो इसका भी दोस्तों सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, इसका भी दोस्तों सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होगा, ज़्यादा हो जाएगा। इसी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के ज़्यादा होने के कारण दोस्तों यहाँ से ये बहुत ही एक बल्जेस बना रहा है और ये जो बल्ज है दोस्तों ये निकल के आ चुका है। ओके, तो ये है दोस्तों हमारा अभी Moon. ओके, जहां से ये बोल्जेस आया था दोस्तों इसको हम पैसिफिक ओशन बोलते हैं। दोस्तों अर्थ ऐसा था, एक बोल्जेस तैयार हो रहा है यहाँ पे, इसी बोल्जेस दोस्तों निकल गया। ओके, इसको हम अभी क्या बोल रहे हैं दोस्तों, Moon बोल रहे हैं। ओके, तो इसीलिए दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं कि Moon दोस्तों अर्थ से ही फॉर्मेशन हुआ है, तो इसीलिए इसका जो रॉक टाइप है, the rock type of earth and rock type of moon are quite similar. Okay, यही इसका मतलब कि ओपिनियन है कि ओपिनियन क्या है दोस्तों, rotation of earth, rotation of earth. Okay, earth की रोटेशन के वजह से कैसा रोटेट हो रहा है आप ऐसे देख सकते हैं, ये, ये सब बहुत स्पीड से रोटेट हो रहा है। रोटेट के कारण दोस्तों यहाँ पे एक बल्जेस स्टार्ट हो रहा है। ओके, इसी बल्जेस दोस्तों जैसे ही सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, रोटेशन के वजह से सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स दोस्तों इंक्रीज हो रहा है। इसी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के इंक्रीज के कारण दोस्तों यहाँ से एक बोल्जेस हो रहा है, इसी बोल्जेस दोस्तों बाहर आ जा, आ गया। ओके, इसी बाहर जो आ, आ गया है इसी बोल्जेस को, इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, ये अर्थ के ग्रेविटी में के अंदर ही है और अर्थ, अर्थ के हिसाब से ये दोस्तों उसके साइड में ही साइड में घूम रहा है। ओके, इसको हम क्या बोलते हैं, Moon बोलते हैं। तो यही है दोस्तों। और एक था कि मेटियोराइट इंपैक्ट, जैसे ही आपको बताया गया था थेया हाइपोथेसिस, एक बाहर से प्लानेट दोस्त के साथ दोस्तों टकराव हुआ। ओके, वो अभी बोल रहा है कि एक मेटियोराइट आया इसी थेया जैसा, इसके साथ टकराव हुआ और टकराव के कारण दोस्तों ये बाहर चला गया। ओके, देखिए क्या स्टोरी है। एक दोस्तों हमारा अर्थ था, ये क्या है, मेटियोराइट इंपैक्ट के कारण एक हाइपोथेसिस है, मेटियोराइट इंपैक्ट वाला इंपैक्ट। मेटियोराइट इंपैक्ट कैसे हुआ था, जैसे कि आपका थेया, ये दोस्तों आपका थेया प्लानेट से ही एक मेटियोराइट आया और अर्थ के साथ टकराव हो गया। ओके, एक मेटियोराइट हुआ आया, ये अर्थ के साथ टकराव हो गया। टकराव के कारण ये दोस्तों बाउंस बैक कर गया और इसी के कारण दोस्तों बहुत सारे यहाँ पे, इसी के कारण दोस्तों ये बाउंस बैक करके यहाँ पे अर्थ के ऑर्बिट में अभी घूम रहा है। ओके, तो अगर मेटियोराइट होता तो मेटियोराइट इतना स्फेरिकल नहीं होता, बाय the way meteorite होता तो मेटियोराइट इतना स्फेरिकल नहीं होता, ये Moon थोड़ा स्फेरिकल टाइप का है। ओके, तो ये मतलब कि इतना मतलब कि इसको हम कैलकुलेट नहीं करते Moon के फॉर्मेशन में। Moon के फॉर्मेशन में सबसे ज़्यादा कौन सा हाइपोथेसिस बहुत कारीगर है दोस्तों, थेया, थेया हाइपोथेसिस, जो कि ये हमारा अर्थ है और दूसरा एक मतलब कि प्ला-, प्लानेट है जिसको हम थेया प्लानेट बोलते हैं। इसी के साथ एक टकराव हो गया, टकराव के कारण बहुत सारे डेब्रिस निकल गया और बहुत सारे डेब्रिस निकलने के कारण बाद में ये क्या हो गया, इसी डेब्रिस के कारण दोस्तों ये, ये जो डेब्रिस निकले थे दोस्तों ये एक साथ समा गए और ये दोस्तों अभी Moon है। ओके, तो यही था दोस्तों इसका क्या हाइपोथेसिस। सबसे अच्छा हाइपोथेसिस क्या है, थेया हाइपोथेसिस। थोड़ा इसको याद रखना। ओके, then उसका सिग्निफिकेंस क्या है दोस्तों, इसी Moon का सबसे बड़ा सिग्निफिकेंस क्या है दोस्तों, यहाँ ये दोस्तों हमें टाइड फॉर्मेशन होता है। ओके, यहाँ पे दोस्तों क्या होता है, टाइड फॉर्मेशन। तो टाइड फॉर्मेशन क्यों होता है दोस्तों, Moon का भी कुछ ग्रेविटी होता है, तो इस, इसी का भी ग्रेविटी के अट्रैक्शन के कारण दोस्तों अर्थ में जो वाटर होता है दोस्तों Moon के तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं। ओके, तो इसी को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, टाइड बोलते हैं। ओके, तो Moon के कारण दो प्रकार के टाइड होते हैं। ये दो, दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये Moon है दोस्तों, ये हमारा अर्थ है। ओके, एक ग्रेविटेशनल फोर्स होता है किसका, Moon का, अर्थ का भी होता है, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं Moon का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है इसी के कारण दोस्तों यहाँ पे कैसे टाइड, ये दोस्तों अर्थ का सरफेस है, ये दोस्तों वाटर सरफेस है। जहाँ पे भी वाटर होगा इसका दोस्तों रिजिडिटी बहुत ही कम होता है। वाटर में क्या होता है, lack of rigidity, lack of rigidness, rigid, okay, lack of rigidity. तो लैक ऑफ रिजिडिटी के कारण दोस्तों यहाँ ये जो वाटर क्या हो रहा है कि ये दोस्तों ये बहुत अच्छे से यहाँ पे मतलब Moon के ग्रेविटेशन फोर्स के कारण दोस्तों ये अट्रैक्ट हो रहा है। ओके, तो यहाँ पे आपको बल्जेस देखने को मिलता है। ओके, और इसी के कारण दोस्तों यहाँ यहाँ पे आपको क्या दे, देखने को मिलेगा दोस्तों, हाई टाइड। ये Moon है दोस्तों, Moon जहाँ पे भी होगा उसके जो वर्टिकल एरिया होगा वहाँ पे दोस्तों आपको उसका ग्रेविटेशन फोर्स ज़्यादा रहेगा। इसके कारण दोस्तों यहाँ पे आपको हाई टाइड देखने को मिलेगा। और ग्रेविटेशन दोस्तों इसी वाटर पे ही नहीं, अर्थ के ऊपर भी दिखाता है दोस्तों। Moon का जो फोर्स होता है दोस्तों not only इसी पे दिखाता है, मतलब वाटर पे ही दिखाता है, अर्थ में भी दिखाता है। तो अर्थ भी थोड़ा इस तरह मूवमेंट करता है। अर्थ अगर इस तरह मूवमेंट करेगा, अर्थ अगर इस तरफ थोड़ा मूवमेंट करेगा तो डेफिनेटली दोस्तों ये वाला पानी को तो अट्रैक्ट नहीं कर रहा है, तो अर्थ इस तरह मूवमेंट करेगा तो यहाँ पे भी थोड़ा डेप्थ बढ़ जाएगा, क्योंकि अर्थ पहले कैसा था, अर्थ पहले आप देख सकते हैं, अर्थ दोस्तों यहाँ पे मतलब कि पानी को अट्रैक्ट कर रहा है। ये ये देखिए, ये दोस्तों बल्जेस ऑफ वाटर हो रहा है, लेकिन इसके साथ साथ अर्थ को भी मूवमेंट कर रहा है, अर्थ भी मूवमेंट कर रहा है। अगर अर्थ यहाँ पे अगर है, यहाँ पे आ जाएगा तो यहाँ पे तो डेप्थ हो जाएगा ना। ये देखिए दोस्तों, ओके, Moon इस तरफ है बैलेंसिंग पॉइंट के कारण, ओके यहाँ पे है तो यहाँ पे तो अट्रैक्ट करेगा ही, और उसके साथ अर्थ भी दोस्तों इधर भी मूव कर रहा है। ओके, इसी के कारण दोस्तों इधर भी एक साथ Moon जहाँ पे है दोस्तों उसका अपोजिट पे, यहाँ पे Moon है ना, यहाँ पे तो वो अट्रैक्ट कर रहा है, इसके साथ साथ यहाँ पे भी दोस्तों हमारा क्या होगा कि टाइड फॉर्मेशन होगा, बहुत ही बड़ा बल्जेस हो जाएगा। ओके, क्योंकि ये Moon दोस्तों, Moon दोस्तों क्या, Moon दोस्तों हमारा अर्थ को भी अट्रैक्ट करता है, not only water. दोस्तों ये पहले ऐसा था, यहाँ पे ओनली इसको अट्रैक्ट कर रहा है, ये हमारा Moon है। ओके, इसको तो अट्रैक्ट कर गया, लेकिन इसके साथ हमारा अर्थ भी तो इस तरह मूव कर रहा है, तो इस तरफ अर्थ भी चला आएगा। तो ये वाला जो पानी आप देख सकते हैं, ये वाला जो पानी आप देख सकते हैं, यहाँ पे भी एक टाइड जैसा फॉर्मेशन हो जाएगा। तो एक बार एक एक बार क्या होता है, दो जगह में टाइड होता है, तो दिन में 24 घंटे के टाइम में दोस्तों चार बार जनरली अर्थ में बड़ा बड़ा टाइड होता है। ओके, सो दो टाइप के जनरली टाइड होते हैं दोस्तों। There are two type of tide, one is spring tide, spring tide and second one is neap tide, neap tide. Okay, spring tide क्या है दोस्तों, ये हमारा अर्थ है, ये हमारा Moon है और ये हमारा सन है। अगर ऐसा होगा, देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या होगा, ये हमारा Moon है, ये हमारा सन है। ओके, तो ऐसा अगर होएगा तो यहाँ पे तो सबसे ज्यादा ग्रेविटेशन फोर्स अट्रैक्ट करेगा, क्योंकि इस, ये दोस्तों Moon का भी ग्रेविटेशन फोर्स और ये दोस्तों सन का भी ग्रेविटेशन फोर्स। तो जब दोस्तों सबसे बड़ा बड़ा टाइड आता है, क्यों आता है दोस्तों, Moon और सन अगर एक साथ आ गए तो यहाँ पे सबसे बड़ा बड़ा टाइड आएगा, तो इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, स्प्रिंग टाइड। लेकिन एक केस होता है, ये अर्थ है हमारा, ये दोस्तों आपका Moon है और ये आपका सन है। तो अगर वर्टिकल रहे, यहाँ पे भी टाइड होने वाला है और यहाँ पे भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन रहेगा, कुछ वाटर मतलब कि सूरज के कारण इस तरफ भी रहेंगे दोस्तों, सूरज का भी तो ग्रेविटेशन फोर्स होता है। ओके, तो यहाँ पे जितना आएगा और यहाँ पे दोस्तों एक सूरज के कारण आ रहा है, तो यहाँ पे क्या होगा कि इतना बड़ा टाइड नहीं आएगा, तो इसको हम नीप टाइड बोलते हैं दोस्तों, नीप टाइड। लेकिन एक ही एक ही स्ट्रेट लाइन पे अगर अर्थ, Moon, सन रह रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे सबसे ज्यादा टाइड आने वाला है। ओके, और जब वर्टिकल में रहेंगे इतना अच्छा, सबसे मतलब कि सबसे कम यहाँ पे टाइड आएगा। तो जो सबसे कम टाइड आएगा दोस्तों, इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों कि नीप टाइड बोलते हैं। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक लाइन पे ये हमारा अर्थ है, ये हमारा Moon है और ये हमारा सन है। तो combined gravitational pull of sun and moon, तो इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, इसको हम क्या बोलते हैं, spring tide, spring tide. Okay, spring tide. और अगर ये दोस्तों हमारा अर्थ है, अर्थ और ये Moon है दोस्तों, ये, ये जो सन आप देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे नहीं रह के सन अगर यहाँ पे रहेगा, सन अगर यहाँ पे रहेगा, तो इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, ये इस तरफ भी थोड़ा अट्रैक्ट करेगा और वाटर इस तरफ भी अट्रैक्ट करेगा, तो यहाँ पे एक मिनिमम टाइड दिखाएगा, तो इसको हम नीप टाइड बोलते हैं दोस्तों, नीप टाइड। ओके, और कुछ बेसिक पॉइंट यहाँ पे हम जानने के लिए कोशिश करते हैं। तो distance from moon, moon distance, distance from earth, from earth is about three lakh eighty four thousand kilometre. Okay, three lakh eighty four thousand kilometre है दोस्तों, बहुत ही पास में ही है। ओके, तो इसका दोस्तों Moon का एटमॉस्फेयर इतना अच्छे से बिल्डअप नहीं हुआ है, नो एटमॉस्फेयर, नो एटमॉस्फेयर, आप, आपको अच्छे से एटमॉस्फेयर यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलेगा। ओके, यहाँ पे जो Moon पे जो प्लेन होता है, Moon पे क्या होता है, जो प्लेन होते हैं दोस्तों, इसी प्लेन को हम क्या बोलते हैं, मारिया बोलते हैं दोस्तों, मारिया। और जिसका कंपोजिशन है जनरली बासाल्ट, और जो पहाड़ी एरिया है दोस्तों उसको टेरेस बोलते हैं। ओके, माउंटेन एरिया, एक प्लेन होता है मारिया, प्लेन वाले को क्या बोलते हैं, प्लेन जो होता है दोस्तों उसको हम मारिया बोलते हैं, और जो माउंटेन होता है उसको हम क्या बोलते हैं, टेरस, टेरस बोलते हैं। ओके, तो ये थोड़ा इसका जो कंपोजिशन होता है दोस्तों, इसका तो बासाल्टिक होता है, किसका, मारिया का कंपोजिशन, मारिया जो कि हमारा प्लेन है, इसका दोस्तों कंपोजिशन क्या है, बासाल्ट। ओके, और जो टेरस है दोस्तों, ये दोस्तों आपका माउंटेन है, इसका जो कंपोजिशन है अनॉर्थोसाइट, Okay, उसका कंपोजिशन क्या है? अनॉर्थोसाइट गैब्रोइक ऐसा कंपोजिशन है। सो, यहाँ पे क्या होता है कि there is positive gravity anomaly over Maria. You will find positive gravity anomaly T anomaly in Maria. Then और एक पॉइंट है दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों क्या है, Moon पे no atmosphere, no atmosphere, no atmosphere के कारण दोस्तों क्या होता है, बहुत सारे मेटियोराइट इंपैक्ट होते हैं, meteorite impact. Okay, meteorite impact due to what, no atmosphere of what, moon. क्योंकि अर्थ में दोस्तों, अर्थ में एक बड़ा सा एटमॉस्फेयर है, अर्थ में एटमॉस्फेयर के कारण एक आयनोस्फीयर है ना, आयोनोस्फीयर है, तो आयनोस्फीयर के कारण जो भी मेटियोराइट आएगा उसको जला देगा, तो अर्थ में जो मेटियोराइट इंपैक्ट का इफेक्ट होगा दोस्तों मिनिमाइज हो जाता है। क्यों दोस्तों? क्योंकि इसके पास एक आयनोस्फीयर है। लेकिन Moon पे क्या होगा, Moon पे नो एटमॉस्फेयर, नो एटमॉस्फेयर। अगर एटमॉस्फेयर नहीं होगा तो कोई भी आएगा यहाँ पे मतलब टकरा जाएगा, ओके, बहुत बड़ा बड़ा डिप्रेशन हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं Moon पे बहुत जो काले काले दिखते हैं ना, ओके, नेकेड आई पे, ये दोस्तों क्या है, जनरली डिप्रेशन के कारण फॉर्मेशन हुआ है। और डिप्रेशन का क्यों होता है दोस्तों, बहुत सारे मेटेराइट इंपैक्ट होता है Moon पे। ओके, तो यही था दोस्तों moon formation, moon earth system के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट है। टाइड, टाइड हमें मिलता है दोस्तों, ओके, जो high tide, low tide, spring tide, neap tide, ये क्या है थोड़ा आपको याद रखना है। फोर टाइम ए डे एक अर्थ में क्या होता है, कितने बार हमारा टाइड होता है दोस्तों, चार टाइम होता है एक दिन में। Moon और अर्थ का डिस्टेंस क्या है, three lakh eighty four thousand kilometre. Okay, it has, uh, it has no atmosphere actually. इस, ओके, और एक पॉइंट है दोस्तों, Moon के पास मैग्नेटिज्म भी नहीं है, no magnetism, okay, no magnetism in moon. तो जैसे अर्थ में एक मैग्नेटिज्म होता है दोस्तों, अर्थ के जो मैग्नेटिज्म दोस्तों लोअर, सॉरी, अर्थ, अर्थ के जो मैग्नेटिज्म किसके लिए होता है दोस्तों, आउटर कोर के लिए, आउटर कोर, क्योंकि ये दोस्तों लिक्विड है और इसी लिक्विड के कारण यहाँ पे दोस्तों चार्ज मूवमेंट होता है, चार्ज मूवमेंट, तो इसी के कारण दोस्तों इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होता है और इलेक्ट्रिसिटी के कारण अर्थ एक बार मैग्नेट जैसा बिहेव करता है। लेकिन Moon पे तो ऐसा नहीं है कुछ, Moon पे अगर आउटर लिक्विड आउटर कोर नहीं है तो इसी के लिए दोस्तों यहाँ पे मतलब कि मैग्नेटिक प्रॉपर्टी Moon शो नहीं करता, तो Moon हैज नो मैग्नेटिज्म। जैसे कि अर्थ में मैग्नेटिज्म है, Moon पे मैग्नेटिज्म नहीं है, ओके, Moon पे एटमॉस्फेयर भी नहीं है। तो यही था दोस्तों Moon के बारे में, आज के लिए इतना ही। Thank you guys.